अपनी कॉलेज खत्म कर सुमा साइकिल पर घर लौटने लगी। उसी रास्ते से सामने से जग्गू जी नाम के बुजुर्ग हाथ में सब्जी का थैला लिए आ रहे थे और वो अचानक से चकरा कर गिर गए। तभी वहां से गुजर रही सुमा उतरकर जग्गू जी को अपनी बोतल से पानी पिलाकर होश में लाने की कोशिश करती है। दादाजी, दादाजी, आंखें खोलिए। ऐसे प्यार से जगाने की कोशिश करने पर जग्गू जी आंख खोलते हैं। सामने उन्हें सुमा दिखाई देती है। दादाजी, अब आप कैसे हो?
अभी कुछ अच्छा लग रहा है। वैसे तुम कौन हो बेटा?
मेरा नाम सुमा है दादाजी। मैं कॉलेज से लौट रही थी और मैंने देखा आप बेहोश पड़े हो।
तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद बेटा, भगवान तुम्हारा भला करे।
धन्यवाद दादाजी। आप इतने कमजोर लग रहे हो, फिर भी बाहर क्यों निकले? क्या आपका कोई नहीं?
सबके होते हुए भी मैं अनाथ हूँ बेटा। यही पास में हमारा वृद्धाश्रम है बेटा। क्या तुम मुझे वहां तक छोड़ दोगी?
ठीक है दादाजी, क्या हम साइकिल पर चलें?
नहीं बेटा, पैदल ही चलते हैं।
ठीक है दादाजी, हम चलते हुए चलेंगे। फिर वे दोनों बात करते हुए और चलते चलते वृद्धाश्रम पहुंच जाते हैं। बोर सा हो रहा है, सुमा के पास गपशप कर लेता हूँ थोड़ा, कहकर राम सुमा के घर पहुंचता है। सोफा पर बैठ जाता है और यहाँ वहाँ देखने लगता है, पर सुमा कहीं नजर नहीं आती। इतने में वहाँ राधा आ जाती है।
माँ, क्या सुमा अभी तक घर नहीं लौटी?
हाँ, अभी तक नहीं लौटी। क्या तुम्हें उससे कोई काम था?
कुछ नहीं, बस मैं बोर हो रहा था, सोचा सुमा से कुछ बातें कर लूं। बस अब मैं क्या करूं?
सुमा के आने तक इंतजार करो।
बाप रे, मुझसे नहीं होगा इंतजार, मैं उसके पास जा रहा हूँ।
नहीं रामू, वो शायद कॉलेज में होगी, शायद उसका कोई स्पेशल क्लास होगा। तुम यूं बीच में जाकर उसे डिस्टर्ब मत करो।
ठीक है माँ, सुमा के आने का इंतजार करूँगा।
वृद्धाश्रम में पहुंचे सुमा और दादाजी सोफे पर बैठे। अगर अपने आखिरी समय में दादी जी ने आपको पैसे नहीं दिए होते तो आप कहाँ जाते दादाजी?
मैं कहीं रोड पर या किसी प्लेटफॉर्म में पड़ा भीख मांग रहा होता, पर मेरी मरती हुई पत्नी ने आगे की बहुत अच्छी सोचकर मेरी बची हुई जिंदगी के लिए रुपये देकर चली गई।
पर उन पैसों को लेकर आप अगर अपने तीन बेटों के पास जाते तो अच्छा होता ना दादाजी।
मैं गया था सुबह, लेकिन वहां हुआ यूं कि
अपनी पत्नी शारदा के अंतिम समय में दिए हुए रुपए लेकर जग्गू जी अपने बड़े बेटे प्रकाश के पास जाते हैं। अपने घर के दहलीज के पास ही खड़े बेटा और बहू ने कहा,
पिताजी आप कैसे आना हुआ?
तुम्हारे साथ रहने आया हूं।
आपका मैं एक ही बेटा तो नहीं, और दो है ना, उनके पास चले जाइए।
अगर उन दोनों ने भी यही कहा तो मेरा क्या होगा? मेरी सारी जीवन पूंजी मैंने तुम तीनों बेटों में समान बांट दी और अब आज मेरे रहने का कहीं कोई ठिकाना नहीं है और अब मैं एक अनाथ की तरह जी रहा हूँ।
ये कहते हुए जग्गू जी की आंखें दुख से नम हो जाती हैं। जग्गू जी वहां से अपनी पत्नी के दिए हुए पैसे लेकर गांव से दूर कहीं ढाई एकड़ की जमीन खरीदकर अपने जैसे बेसहारा वृद्ध लोगों के लिए एक आशियाना बनाते हैं। उस वृद्धाश्रम में अपने जैसे कई वृद्ध लोगों की सेवा करते हुए वहां अच्छे से समय बिताते हैं।
ये सब हुआ था सुमा,
पर अगर आप अपने पैसे अपने बेटों को देते तो शायद वो आपको बहुत अच्छे से रखते।
पर कब तक? जब तक मेरे पास पैसे होते। पैसे खत्म तो सब प्यार खत्म, और वैसे भी पैसों से मिला प्यार मुझे नहीं चाहिए था।
दादाजी, आप बहुत महान हो। आपके बेटों ने आपको स्वीकार नहीं किया, फिर भी आपने दिल छोटा न करते हुए उन पैसों को एक अच्छे और नेक काम में लगाया।
एक समय था जब मैंने बहुत कष्ट उठाए थे, अपने बच्चों के लिए दिन रात मेहनत कर खूब पैसे कमाए थे, पर मैंने अपने लिए एक कौड़ी ना रखकर सब अपने बच्चों पे लुटा दिया और आज उन्हीं बच्चों ने पैसों के लिए अपने पिता को ही ठुकरा दिया।
कोई बात नहीं दादाजी, कल आप पिता थे, आज दादाजी हो। वे आज पिता है, कल वे भी दादाजी होंगे। तब जब उनके बेटे उनके साथ ऐसा करेंगे, उन्हें समझ में आएगा, तब उनको आपकी अहमियत पता चलेगी। आप दुखी मत होइए, मैं कभी-कभी आकर आपसे मिला करूंगी। ये कहकर सुमा वहां से अपने घर लौटती है। घर लौटकर उदास सोफे पर बैठी होती है।
क्या बात है सुमा, इसे उदास बैठी हो?
बोलो सुमा, इतनी देर क्यों हुई? भगवान है ना माँ? है बेटा, तभी तो इस धरती पर अभी भी जीव है। पर ये बातें सब क्यों पूछ रही हो? आखिर बात क्या है? कुछ नहीं माँ, कहकर सुमा सारी बीती बात बताती है।
पेड़ एक हो तो क्या उसके बीज अलग होते हैं? नहीं न सुमा।
हाँ माँ, अगर हम हमारे बुजुर्गों की सेवा करेंगे तो जब हम बड़े होंगे तब हमारे बच्चे हमारी सेवा करेंगे, है ना माँ?
हाँ सुमा।
अगर ऐसा हुआ तो ये वृद्धाश्रम नहीं रहेंगे। बिना वृद्धाश्रम वाली दुनिया कितनी अच्छी होगी ना। सुमा, तुम्हारी इच्छा पूरी हो ऐसा हम भगवान से प्रार्थना करेंगे।